नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Apni Class में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को आपके Rajasthan board कक्षा नौवीं में इंग्लिश सब्जेक्ट का नए syllabus के अनुसार एक पेपर बताऊंगा। दोस्तों, इस पेपर के आने का चांस आपकी Rajasthan board की वार्षिक परीक्षा में बहुत बहुत ज़्यादा है। आप मेरा विश्वास कीजिए, इस पेपर के जो प्रश्न हैं आपको वही सेम टू सेम प्रश्न आपके इंग्लिश के पेपर में देखने को मिलेंगे। दोस्तों तो चलिए देखते हैं इस पेपर को। तो आप देख सकते हैं इस पेपर में ऊपर ही ऊपर लिखा हुआ है क्लास 9 सब्जेक्ट इंग्लिश। तो देखिए इस पेपर का जो पहला प्रश्न है वो आपको अनसीन पैसेज का दिया गया है। आपको क्या करना है, इस पैसेज को केयरफुली पढ़ना है और इस पैसेज के प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो देखिए पैसेज है, this is a true story about a poet called Kabir. यानी कि दोस्तों ये सच्ची कहानी है एक पोइट के बारे में, एक कवि के बारे में जिनका नाम है कबीर। ठीक है, वो जन्मे कब थे? वो जन्मे थे 500 ईयर्स एगो, यानी कि 500 साल पहले वो जन्मे थे। He taught us a important lesson, God loves all men. यानी कि उन्होंने हमें सबक दिया कि जो भगवान होता है वो सभी आदमी की हेल्प करता है और सभी से वो प्यार करता है। ठीक है, उसी के आगे लिखा हुआ है, one day young man called Niru and his wife Nima were travelling to Banaras. यानी कि एक दिन था जब नीरू और उसकी वाइफ नीमा ट्रेवल कर रहे थे, यात्रा कर रहे थे बनारस की। तो चलिए अब इस पैसेज को इतना ही पढ़ते हैं। तो मैंने आपको जैसा कि शुरुआत में बताया था कि आपको पैसेज की दो तीन लाइनें पढ़नी है और आपको पैसेज के प्रश्नों के उत्तर वो मिल जाएंगे। देखिए पहला प्रश्न, when was Kabir born. तो दोस्तों कबीर जो बोर्न हुए थे वो 500 साल पहले हुए थे। देखिए यहाँ पे लिखा होगा कि 500 years ago Kabir was born. ठीक है, आपको उत्तर मिल गया। आगे देखते हैं दूसरा प्रश्न। इसमें कहा गया है why did Niru and Nima stop near the pool. दोस्तों यदि आप पूरा पैसेज पढ़ोगे तो इस प्रश्न का उत्तर है वो मिल जाएगा। तीसरा प्रश्न, what lesson did Kabir teach us. दोस्तों कबीर जी हैं, उन्होंने सदैव कहा था कि जो गॉड है वो सभी आदमियों से प्यार करता है, गॉड लव्स ऑल मैन। ठीक है, यहाँ पे आपको उत्तर है वो मिल जाएगा। तो यानी कि दोस्तों आपको सबसे पहले पैसेज को ध्यान से पढ़ना है, आपको सभी प्रश्नों के उत्तर है वो मिल जाएंगे। तो बस मैं आपको इतना ही कहना चाहूँगा कि आप इस पैसेज का जो स्क्रीनशॉट है वो ले लीजिए। हो सकता है कि ये सेम टू सेम पैसेज ही आपके पेपर में आ जाए। दोस्तों इस प्रकार से हमारे पास में पैसेज के प्रश्न है वो रहने वाले हैं। तो आगे देख सकते हैं हमारे पास में छठा प्रश्न आता है। इसमें आपको एडवर्ब्स का है वो यूज करना है फिल इन द ब्लैंक्स के अंदर। तो देखिए the report must be read, उसके आगे fill in the blanks so that performance can be improved. तो आपको बताना है कि यहाँ पे जो आपको ये ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पे कौन सा ऑप्शन है वो आएगा। तो इसी के आगे दूसरा वाक्य है, इसमें आपको कहा गया है एट द इंटरव्यू, यानी कि इंटरव्यू के समय समीर जब आंसर आवर क्वेश्चंस, यानी कि जब हमारे प्रश्नों का उत्तर दे रहा था तब श्रगिंग his shoulders. तो आपको बताना है कि यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स की जगह क्या आएगा। उसके आगे तीसरा, चौथा, पांचवा वाक्य है, तो आपको एडवर्ब है उसका यूज करना है और आपको ऑप्शंस भी दे रखे हैं, तो आप आसानी से कर सकते हो। तो आगे देखिए हमारे पास में सातवां प्रश्न आता है, इसमें आपको मैच करना है। देखिए आपको कॉलम ए दे रखा है, कॉलम बी दे रखा है, जैसे कि ब्रोक आउट। तो आपको बताना है कि ब्रोक आउट का मतलब क्या होता है। यहाँ पे आपको A B C D E F बता रखे हैं। ठीक है, इसी के आगे आपको दूसरा दे रखा है इन अकॉर्डेंस विद, तीसरा दे रखा है ए हेल्पिंग हैंड, चौथा है could not stomach, पांचवा है जेनरसिटी ऑफ स्पिरिट और छठा है फिगर्स ऑफ अथॉरिटी।
तो अब आगे आप देख सकते हैं हमारे पास में आठवां प्रश्न आता है, इसमें आपको वर्ड का अपोजिट वर्ड है वो चुनना है, जैसे कि फोर, ठीक है। आपको बताना है कि फोर शब्द का विलोम शब्द क्या होगा। उसी के आगे डे, तो डे का आपको पता होना चाहिए, डे का क्या होता है, नाइट होता है, सबको पता होगा दोस्तों। उसी के आगे क्वेश्चन, तो क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर। उसी के आगे ट्रू, ट्रू का क्या हो जाएगा दोस्तों, फॉल्स हो जाएगा। और केयरफुल का क्या हो जाएगा, यानी कि ध्यान रखना। और दोस्तों ध्यान रखने का विलोम शब्द आप ढूंढ लेना क्या होता है। उसके आगे नौवां प्रश्न है, इसमें आपको अपोजिट वो बताना है, यानी कि जैसे कि मेन, ठीक है, तो मेन क्या है, आदमी को कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वुमेन आ जाएगा, यानी कि आपको पुलिंग दे रखा होगा तो उसको स्त्रीलिंग बनाना है, और स्त्रीलिंग दे रखा होगा तो उसको आपको पुलिंग बनाना है। जैसे कि सन, तो सन यानी कि बेटा, और बेटी को क्या कहते हैं, डॉटर। उसके आगे किंग, तो किंग की क्या होती है, क्वीन, और मेल की क्या होती है, फीमेल, और फादर का क्या होता है, मदर। तो आपको यहाँ पे स्त्रीलिंग पुल्लिंग है वो बताना है। आगे देख सकते हैं दसवां प्रश्न, इसमें आपको नंबर से वो यहाँ पे लिखने हैं, जैसे कि child, man, boy, leaf, book. दोस्तों आप आसानी से लिख सकते हो। आगे चलते हैं, हमारे पास में ग्यारहवां प्रश्न है, इसमें आपको एप्लीकेशन है वो लिखनी होगी अपने प्रिंसिपल को, और उनको कहना होगा कि मुझे स्कूल के अंदर दो दिन की छुट्टी है वो चाहिए, क्योंकि मुझे को कोई काम है, ठीक है। आपको कोई भी काम हो सकता है, आपको बीमारी भी हो सकती है, या फिर आपकी कोई शादी वगैरह भी हो सकती है, ठीक है दोस्तों। देखिए ग्यारहवीं के अथवा में आपको एक और एप्लीकेशन लिखनी है अपने प्रिंसिपल को, और उनको कहना है कि मुझे स्कूल फीस में कुछ छूट चाहिए, ठीक है, आप कह सकते हो दोस्तों। तो इसी के आगे आप देख सकते हैं हमारे पास में बारहवां प्रश्न है, इसमें आपको शॉर्ट पैराग्राफ है वो लिखना है पचास वर्ड्स के अंदर। तो आपको मैं शॉर्ट पैराग्राफ का टॉपिक वो बता देता हूँ। देखिए टॉपिक है माई स्कूल यानी कि मेरा स्कूल, और दूसरा यहाँ पे अथवा में दिया गया है माई बेस्ट टीचर यानी कि मेरा बेस्ट अध्यापक। तो इसी के आगे आप देख सकते हैं हमारे पास में तेरहवां प्रश्न है, इसमें आपको स्टोरी है वो लिखनी है ए थ्रिस्ट्री क्रो और एक ग्रीडी डॉग, ठीक है, आप लिख सकते हो। आगे हमारे पास में जो चौदहवां प्रश्न आता है दोस्तों, जो चौदहवां प्रश्न है वो आपके बुक के जो चैप्टर है वहां से लिया गया है, जैसे कि what did Margie write in her diary, ठीक है, ये जो आपका जो क्वेश्चन है the fun they had chapter में से आया हुआ है। पंद्रहवां प्रश्न है why did Aurangzeb ban the playing of Pungi, ठीक है, ये जो चैप्टर है आपका द साउंड और म्यूजिक वहां से लिया गया है। सोलहवां प्रश्न है where was Abdul Kalam's house, ठीक है, उसी का सत्रहवां प्रश्न where did Jerome finally find the toothbrush, ठीक है दोस्तों, ये पैकिंग चैप्टर में से आया हुआ है। अठारहवां प्रश्न है name five kinds of flutes, Kathmandu chapter से आपका ये प्रश्न है वो आया हुआ है। दोस्तों इस प्रकार से मैंने आपको इस वीडियो के अंदर आपके Rajasthan board कक्षा नौवीं में जो इंग्लिश की वार्षिक परीक्षा होने वाली है उसका एक बिल्कुल रियल पेपर बताया। दोस्तों इस पेपर के आने का चांस आपकी वार्षिक परीक्षा में बहुत बहुत ज़्यादा है, तो आप अपने एग्जाम को देने से पहले इन क्वेश्चन को जरूर पढ़कर जाना। और दोस्तों यदि आपको ये क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और दोस्तों इस वीडियो में तो इतनी जानकारी थी, अब मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।